कामसूत्र के देश में सेक्स पर बात करने से इतनी दिक्कत क्यों है?
हाँ, सेक्स के विषय में बात नहीं करनी। और शादी के बाद भी शादी हो जाती है, फेल हो जाती पर कोई बात नहीं करता। सेक्स एजुकेशन होने के बावजूद एक चैप्टर होता है, उसमें भी वो टीचर जो है आपको कि हाँ पढ़ लिया हो गया। सेक्स एजुकेशन होनी चाहिए, एजुकेशन होनी चाहिए, सेक्स तो बाद में आता है। लड़कियों के लिए लाइफ कुछ और भी है, वो भी एक्सपेक्ट कर सकती है अच्छी लाइफ। जो मैं आजकल भी देखती हूँ, पढ़ी लिखी लड़कियाँ भी सहती है, बोलती नहीं है। उनको अपने घर में जाके बताने में शर्म आती कि मेरे ससुराल में ये हो रहा है। हमें बताया गया था कि आप कुछ कह ही नहीं सकते, अपने ससुराल की बुराई करना हमने सब सोचा ही नहीं था, ये नहीं कि कह नहीं, क्योंकि हमें बताया जाता है कि हमें नहीं बोलना। पुरुष और महिला के वेतन में तो वहाँ पे भी ऐसा ही है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे हम बराबर का दर्जे में बैठे हैं या, पर यह है कि हाँ हम खुल के बोल सकते हैं किसी के भी खिलाफ, किसी के भी कि आप ये नहीं कि आपको रोका जाएगा। पुरुष विमर्श गायब है, एक सिरे से गायब है। तो ऐसा नहीं कि मैंने ये सोच के लिखना शुरू किया था कि पुरुष को आवाज़ कहीं से, इतनी खामोशी है उस पर।
मेरी खामोशी एक गर्भाशय है जिसमें पनप रहा है तुम्हारा झूठ। एक दिन जनेगी ये तुम्हारी अपराध भावना को। मैं जानती हूँ कि तुम साफ नकार जाओगे इससे अपना रिश्ता। यदि मुकर न भी पाए तो उसे किसी के भी गले मढ़ दोगे तुम। कोई कमज़ोर तुम्हें फिर बरी कर देगा, पर तुम भूल के भी न इतराना, क्योंकि मेरी खामोशी एक गर्भाशय है जिसमें पनप रहा है तुम्हारा झूठ। यह कविता Divya Mathur जी की है। मैं हूं Jai Prakash Pandey. यह कार्यक्रम है baatein mulakatein और sahitya tak स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं दिव्या जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते। बहुत
दिव्या जी एक जानी मानी हिंदी सेविका हैं जो पिछले चार दशकों से भी अधिक समय से लंदन में, ग्रेट ब्रिटेन में, क्या कहें पूरे यूरोप में हिंदी भाषा का अलख जगा रही हैं। हिंदी के अलावा कला, संगीत, संस्कृति और साहित्य, इनका जो भी संयोग हो सकता है, जो संबंध हो सकता है, जो बड़ी शख्सियतें हैं, वह सब कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में, किसी न किसी कालखंड में अगर कोई व्यक्ति लंदन गया होगा तो Divya Mathur से ज़रूर मिला होगा।
वातायन की संस्थापक हैं। वातायन लंबे समय से काम कर रहा है। आपकी कई सारी कृतियाँ, बहुत सारी संपादित पुस्तकें, बहुत सारी उपन्यास और दूसरी कृतियाँ भी प्रकाशित हो चुकी हैं। अभी जैसे Tilism जो है यह पिछले साल ही 2013 में प्रकाशित हुआ है आपका, 2023 में, सॉरी 2023 में प्रकाशित हुआ है Tilism.
2023।
और हिंदी एट स्वर्ग डॉट इन यह आपका कहानी संग्रह है, यह भी काफ़ी पहले आ चुका है। इसके अलावा आपकी कई पुस्तकें जो है वह, जिसमें बाल उपन्यास जो है Binni Bua Ka Billa, एक उपन्यास शाम भर बातें, ये जो है कई विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रम है, यहाँ तक कि दिल्ली विश्वविद्यालय के भी पाठ्यक्रम में है। इसके अलावा आठ कविता संग्रह, आठ कहानी संग्रह भी प्रकाशित हो चुके हैं। कोई एक व्यक्ति, कोई एक शख्सियत जो लगातार अपने प्रशासनिक, सामाजिक और साहित्यिक दायित्वों से बंधा हुआ है, वह किस तरह से लेखन के लिए भी समय जुटा रहा है, भाषा से जुड़े हुए जो लोग हैं उनके लिए समय जुटा रहा है, इसके अलावा किस तरह से ऐसे लोगों के लिए अपनी शब्दावली गढ़ रहा है जो लोग नेत्र विज्ञान से संबंधित हैं या जो लोग सुन नहीं सकते। तो कहने का आशय यह है कि Divya Mathur जी के जीवन के जितने भी प्रसंग हैं और जो आपका व्यक्तित्व है वह इतना विशाल और इतना बहुविध क्षेत्रों में काम है कि मैं परिचय में वक्त नहीं समाप्त करूंगा। और Divya Mathur जी के बचपन से शुरुआत करूंगा। आप जानते हैं baatein mulakatein में हमारी कोशिश होती है कि जो हमारे अतिथि हैं, जो हमारे रचनाकार हैं, जो भी शख्सियत इस कार्यक्रम में आ रही हैं, उनके समूचे कृतित्व और व्यक्तित्व के बारे में किस तरह से उनकी निर्मित हुई, किस तरह से उनका विकास हुआ और किस रूप में वो आज हमारे सामने उपस्थित हैं, उनके बारे में हम जान सकें। तो दिव्या जी से भी मेरा सवाल यही है कि मैं बचपन की उन स्मृतियों से शुरू करना चाहता हूँ जो आपको पहले याद आ रही हो कि यहाँ मैं पैदा हुई, ये मेरा बचपन था, इस तरह के परिवेश में बीता, और जो बाकी शिक्षा है उस पर बाद में आएंगे। अंग्रेजी से आपने स्नातकोत्तर किया और दूसरी डिग्रियां, और फिर कैसे ये कारवां बढ़ता गया और लंदन तक पहुंचा।
जी।
तो पहला सवाल मेरा आपके बचपन से है।
जी, मैं एक सूफ़ी परिवार में पैदा हुई। मेरे दादा दादी ने मुझे पाला और वो बहुत बड़े शायर और खुश नवीस थे मतलब कैलीग्राफी करते थे और मुगल आर्टिस्ट थे। तो आ, वो बहुत बड़े बड़े चित्र तैल चित्र बनाते थे। उनके चित्र बॉम्बे और जोधपुर कई म्यूजियम्स में है। उनका नाम था बिशन दयाल शाद शायद आपने सुना होगा बहुत मकबूल नाम है।
जी जी।
तो उनके साथ उन्होंने मुझे पाला बड़ा किया। जब मैं तेरह साल की थी तब मैं अपने पिता और माँ के पास आई। तब तक मैं ये नहीं जानती थी कि ये मेरे माँ मैं उनको भैया भाभी कहती थी जैसे मेरे चाचा और बुआ कहते थे। तो मेरे पिता सूफ़ी थे बिल्कुल पक्के और दिन रात वहाँ पर मजमा जमा रहता था उनके पर वो बहुत बड़े रामायण भक्त थे। तो दिन रात हमारे रामायण का माहौल रहता था और सत्संग में हमें बाकी सब धर्मों के गुरु लोग और ये जो बड़े बड़े विशेषज्ञ हैं वो लोग आकर सभाओं को संबोधित करते थे। तो हमने बहुत बड़े रामायण जो बोलने वाले हैं उनके ऊपर विशेषज्ञ उनको सुना पूरा बचपन भर। तो हमें ये भी नहीं मालूम था कि हम इतने बड़े लोगों को सुन रहे हैं और हमारा इंटरेस्ट बहुत कम था। हम बैठ जाते थे क्योंकि आपके पास उस समय ना मोबाइल था ना कुछ था तो हमें बैठ के सुनना पड़ता था, तो सुन लेते थे। और हाँ हमारा काम था ढोलक बाजा बजा के रामायण पढ़ना, गाना वो मतलब ज़रूरी था, हिस्सा था भजन गाना रोज़ के और अखंड पाठ करना, सुंदरकांड का पाठ। तो हमारा पूरा जीवन संगीत में और इसमें बीता। और बचपन में मेरे चाचा बहुत बुआ बहुत सब लोग बड़े संगीतज्ञ रहे, रेडियो स्टेशन पर गाते बजाते थे। तो उनसे मैंने सब कुछ सीखा, हारमोनियम, ढोलक, तबला, बांसुरी। बांसुरी मैं बहुत अच्छी बजाती थी और मैं बहुत इनाम जीतती थी क्योंकि लड़कियाँ बांसुरी बहुत कम बजाती है। तो कॉलेज में, एनसीसी में जहाँ भी मैं जाती थी बहुत इनाम जीतती थी। लोगों को बहुत गुस्सा आता था कि हमने इतना अच्छा किया और ये फिल्मी गाना एक बजा के बांसुरी पे और इनाम जीत लेती है। तो वो मेरा शौक़ था। संगीत में मुझे हमारे घर में सबको बहुत शौक़ है नृत्य में और उसमें वो मेरे काम आया बाद में जॉब में भी। पर काम मुझे मिला एम्स में, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सेंटर में शुरुआत हुई और वहाँ पर मैंने विज्ञान की नेत्र विज्ञान की पहले शॉर्ट हैंड को ईजाद किया एक तरह से, क्योंकि उसमें समझना पढ़ना जब मैंने ज्वाइन किया मुझे तो आता नहीं था उसके बारे में। तो उसके साथ फिर मेडिकल क्योंकि नेत्र विज्ञान में और भी सारी मेडिसिन्स के कनेक्शन होते हैं तो वो सारा डायबिटीज़ होती है और कुछ होते हैं तो उनसे रिलेटेड सारे शब्द तो उनको मैंने ईजाद कर डाला, क्योंकि वो मुझे बाबा का मेरा आर्ट का जो था दादा का वो आया था कि कैसे मैं डिज़ाइन तो शॉर्ट हैंड एक बहुत खूबसूरत कला है कि आप एक छोटा सा स्ट्रोक बनाते हैं और उसमें आपको पूरा ऑफ्थल्मोलॉजी लिख दिया आपने एक स्ट्रोक में। तो ऐसे ऐसे शब्द बनाना मुझे बहुत पसंद था, तो मैं बहुत अच्छी थी उसमें, तो मुझे बहुत अच्छी जॉब मिल गई इस वजह से वहाँ पर और मैंने वहाँ पर 85 तक मैंने वहाँ पर काम किया।
और 85 में मैं अ, क्योंकि मैं अपनी विवाह से बहुत पसंद नहीं थी, मेरे दो बच्चे थे।
एक मैं यहाँ अभी आपको ज़रा रोकूँगा।
तो हाँ।
आ, ये जो तेरह साल की उम्र तक जो आप दादा दादी के साथ थे, तो ये किस शहर में, दिल्ली में ही रह रहे थे?
हाँ। है नहीं, शाहदरा में, जहाँ पर ये सारा नॉवल बेस्ड है, शुरू होता है वहाँ से, क्योंकि वो मेरी यादें हैं।
शाहदरा में रह रहे। Tilism.
हम लोग दिल्ली के हैं वैसे, पीपल महादेव के, वहाँ हमारे बहुत सारे थी हवेलियाँ, लेकिन जब इनका वो कोर्ट वोट के कस्से चले मेरे दादा के भाइयों के, तो बिल्कुल सब कुछ ख़त्म हो गया।
जी।
तो फिर उनको शाहदरा में एक बड़ी सी कोठी थी, आपने शायद अभी भी देखेंगे, शाद कॉटेज लिखा है उस पर, और वहाँ से मेयो प्रेस चलाते थे वो तब भी उस ज़माने में। तो तब मैं उस घर में पली और उसी का ज़िक्र है, काफ़ी माहौल जो है उस समय का शुरुआत है इसकी।
संयुक्त परिवार था और
हाँ, संयुक्त परिवार था, मेरे तीन चाचा और छः बुआएँ थी, बहुत बड़ा लंबा चौड़ा परिवार था। तो आ, उनके साथ फिर उसके बाद में हम लोग पांच भाई दो बहन, पांच बहनें दो भाई।
और आप भाई बहन कितने थे?
<clears throat> तो फिर पापा का नौकरी वहाँ पे आ गई प्रेसिडेंट हाउस में, वो चीफ आर्किटेक्ट थे, तो हमें रीडिंग लेन में घर मिला, वो जो ताल कटोरा गार्डन वाली रोड है वहाँ पर।
तो
तो वहाँ के जंगलों में हम सारा दिन फिरते थे। जब दो महीने की छुट्टियाँ होती थी तो हमारी मम्मी हमें अचार और पराठे में भर के सारे दिन के लिए, कि अब वो तो व्यस्त है पाप पिता, और वो आ, पूरा वीकेंड हमारा उसमें जाता था व्याख्यानों में और you know कथा कहानी में।
तो आपकी तो स्कूल और आपका कॉलेज किस कॉलेज और किस स्कूल से आपने पढ़ाई की और उन्होंने आपको किस रूप में, क्योंकि पारिवारिक पारिवारिक परिवेश तो आपने बता दिया।
जी।
आ,
मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही पढ़ी। यहाँ पर एक कॉलेज होता था, उस समय उसका नाम था मॉडर्न, अब शायद बदल दिया, डिफेंस कॉलेज ये भी होता था। और वहाँ पर हमारी जो हिंदी की, मैंने अंग्रेज़ी में किया, पर हमारी जो हिंदी की शिक्षिका थी वो डॉक्टर सुषमा बेदी थी। हमारा एक पेपर हमें करना होता था हिंदी का इलेक्टिव, उसके लिए वो हमारी अध्यापिका प्राध्यापिका थी।
अच्छा जी।
और उन्होंने मुझे उन्होंने मेरी एक कहानी पढ़ी कॉलेज मैगज़ीन में, उसका नाम था वह काली। तो और तो उन्होंने पढ़ के कहा कि इसको मैं यूनिवर्सिटी में भेज देती हूँ, कंपटीशन है कोई दिल्ली यूनिवर्सिटी का। तो उन्होंने वहाँ पे भेज दिया और वो वहाँ पे वो कहानी को बहुत पसंद किया गया। और वो थे जो सक्सेना, वो थे उसमें कंपटीशन में। देखिए अब मैं नाम भूल रही हूँ उनका, बहुत बड़े साहित्यकार हैं।
कोई बात नहीं।
तो उन्होंने कहा कि ये लड़की ये जो लड़की है उसकी बहुत दारुण कथा है कि वो काली है और इस वजह से उसकी ये कहानी है, मैं उससे मिलना चाहूँगा। पर मैं इनाम लेने नहीं गई क्योंकि मैं बहुत शाई थी। तो उन्होंने अपनी दो किताबों के साथ आ, वो मेरा प्राइज़ मेरे कॉलेज में भिजवाया। तो हमारी एक प्रोफेसर थी दारू वाला, उन्होंने आके मुझे क्लास में सबके सामने दिया कि ये उन्होंने अपनी किताबें भेजी है तुम्हारे लिए और अवार्ड भेजा है। वहाँ से मुझे लगा कि मैं अच्छा लिखती हूँ।
तो लिखना कब आपने शुरू किया था?
लिखना मैंने शुरू कर दिया था ऑलरेडी। कहानियाँ, कविताएं तो मैं बचपन से करती थी, मुझे याद भी नहीं कब दस ग्यारह साल की रही होगी तब से, पर दिखाती नहीं थी किसी को क्योंकि मेरे दादा और सब लोग इतने बड़े बड़े लेखक और वो सब थे कि घबराहट होती थी, कभी दिखाया नहीं।
तो
और फिर जब अपने माँ बाप के घर आई रहने तो भाई बहनों से डर लगता था कि मजाक उड़ाएंगे।
हम्म,
वैसी पट नहीं रही थी क्योंकि आप एक तेरह साल के बच्चे को रोक दे एक इतने सारे भाई बहनों में, तो नेचुरली वो तो होता है। और मैं बहुत अलग थी।
उनको लगा होगा जैसे आप उनको भैया भाभी कहती थी वैसे उनको लगा होगा ये बाहर की लड़की कहाँ से तेरे साथ इतन उन, वो
हाँ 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 हाँ, वो भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे मुझे। तो मैं हमेशा डरी हुई रहती थी कि मुझे एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, और मुझे आदत नहीं थी कि मैं बड़े ठाट में पली बड़ी थी। तो वहाँ आके मेरे लिए भी बहुत मुश्किल था, उनके लिए भी बहुत मुश्किल था मुझे एक्सेप्ट करना। तो उसी उसमें बस हाँ, पढ़ते लिखते रहे।
आपने अभी बातचीत के दौरान कहा कि एम्स में आप जब काम कर रहे थे और आपने वहाँ शॉर्ट हैंड्स कोर्स में बहुत सारी चीज़ें सीखी और विज्ञान की तरफ उन्मुख हो गई। उस दौरान आपने एक बात कही थी कि मेरे दो बच्चे हो चुके थे और पति से मेरी पट नहीं रही थी।
हाँ।
शादी कैसे हुई और क्या वजह थी कि आप एक बहुत समृद्ध और सांस्कृतिक और साहित्यिक रूप से और यहाँ तक कि आध्यात्मिक और धार्मिक रूप से बहुत ही एक परिष्कृत परिवार में पैदा हुई, जहाँ रामायण की कथाएं थी, संगीत था, कला थी, सूफिया सोच थी। ऐसी क्या स्थितियां थी जो आपको यह लगा कि हम लोग एक दूसरे, क्या इतना मतभेद था वैचारिक स्तर पे?
आ, सभी स्तर पे मतभेद। अरेंज मैरिज थी तो चॉइस नहीं थी बहुत ज़्यादा, तो जैसे शादियां हो जाती थी ऐसी हो गई। कहीं उन्होंने मुझे देखा होगा किसी की शादी में तो आ गए रिश्ता लेके, और मेरे पिता जैसे कि हाँ ठीक है घर में बैठे रिश्ता आया है तो सब ठीक लग रहा है। मेरी मौसियों ने बोला नहीं अच्छे लोग हैं, दो ही बेटे हैं और अकेली माँ है, हस्बैंड की डेथ हो चुकी है, छोटी फैमिली है। उन्होंने कहा होगा, इस तरह से शादी हो गई। और शादी के बाद पता लगा कि जो घर अच्छा था पर वो पति महोदय थोड़े से आ, उनको शायद बहुत ही ठाट में रहने की आदत हो गई थी, तो वो देखते नहीं थे घर में कोई भूखा है प्यासा है, वो अपने ठाट की ज़िंदगी में रहते थे। तो पहले तो मुझे पता ही नहीं लगा, क्योंकि हम लोग उस समय यूज़ टू होते हैं ऐसे लाइफ के, क्योंकि उस समय औरतों को, हमने अपनी माँ को देखा, मौसियों को, सबको देखा, तो वैसे ही देखा कि घर में है, काम वाम कर रही है और घर का, और कभी चू चू ये कभी सुना नहीं था। पर हमारी जब शादी हुई तो मैं काम भी कर रही हूँ फुल टाइम एम्स में, सोचिए अजमेरी गेट वर्षा बुला में हम रहते थे नई सड़क पर, वहाँ मेरी ससुराल थी, वहाँ से रोज़ एम्स आना और जाना, और फिर वहाँ पर घर जाके पूरा घर का संभालना, सुबह से वो भी करती रही मैं। मुझे पता नहीं लगा कि मैं किस उसमें से गुजर रही हूँ। पंद्रह वर्ष तो मैंने चुपचाप निकाल दिए, मुझे नहीं मालूम, मतलब अच्छे नहीं निकाले लेकिन निकल गए, पर मुझे नहीं पता था हाँ कि इसके अलावा भी कुछ है।
पंद्रह वर्ष।
ये मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये गलत है या ये जो हो रहा है मेरे साथ ठीक नहीं है, कि बच्चों के लिए भी हमारे पास अच्छा खिलाने को पैसे नहीं है, उनकी फ़ीस नहीं जा रही है ठीक से, घर में पूरा सामान नहीं आ रहा है, इतना मेरे का, काम करने के बावजूद भी। तो कभी एक्सपेक्ट नहीं किया, क्योंकि हमने सोचा ऐसी ही लाइफ होती है। और मेरे साथ जो लड़कियां काम कर रही थी, मैं देखती थी वो भी ऐसे ही नाखुश है और उनके ससुराल में भी यही हो रहा है। तो पंद्रह साल बाद जब मेरे देवर की शादी और उनकी जो वाइफ आई, तब मैंने रियलाइज़ किया कि नहीं, लड़कियों के लिए लाइफ कुछ और भी है, वो भी एक्सपेक्ट कर सकती है अच्छी लाइफ। और आ, आ, मतलब और मैं भी, मेरे साथ ही ऐसे क्यों हो रहा है कि जब मतलब, तो तब मैंने धीरे धीरे रियलाइज़ करना शुरू किया। और इस दौरान मेरी एक दोस्त थी डेनमार्क में, वो आती थी और हमेशा मुझसे मिलती थी। तो वो कहने लगी कि तुम ऐसे कैसे रह रही हो यहाँ पर, तुम्हारे बच्चों को ठीक से शिक्षा नहीं मिल रही है, खाना पीना नहीं है, फल फ्रूट तो है ही नहीं, और तुम इतना काम कर रही हो, मेहनत कर रही हो, इतना कमा रही हो, तो ये ये तो ठीक नहीं है। वो कहती थी और मैं सुन लेती थी, ख़त्म। फिर एक बार उसने आके जब देखा कि, तब तक मुझे अक्ल आ गई थी और मुझे लगा मुझे कुछ करना चाहिए, तो मैं एक दो बार घर छोड़ के मैंने हौज़ ख़ास में अपना कमरा लेके रहने लगी बच्चों समेत। तो मैं जहाँ भी जाती वहाँ पे आके वो मुझे परेशान करते थे। तो फिर जब वो आई तो उसने कहा ऐसे नहीं चलेगा, मैं तुम्हें स्पॉन्सर कर देती हूँ, तुम डेनमार्क आ जाओ मेरे पास। उनके पति एक तब फिर वो बना रहे थे एक कुछ फिल्म की तरह, तो उसकी कहानी मैंने उनको लिख के भेजी थी, गीत लिखे थे, वो गाते भी थे, तो बड़ा अच्छा उन्होंने उसकी धुनें बनाई थी। तो हमने सोचा कि उस उसको उस पर काम करने के लिए हम आगे मुझे मिल जाएगा वीज़ा, लेकिन जो हुआ नहीं। और क्योंकि ये सिख और इनका प्रॉब्लम, जिस दिन indira gandhi की डेथ हुई थी उस दिन वो मैं एम्स में ही थी जब उनकी बॉडी को लाया गया था, तो सब बंद कर दिया गया था और लड़ाई झगड़े वो सब, उसी के बीच में मेरा ये आ गया स्पॉन्सरशिप और वीज़ा। तो जब हम वहाँ पे गए तो डेनमार्क में भी उसकी स्थिति में पता लग गया था कि हिंदू सिख राइट्स हो रहे हैं और ये सब, तो हमारा जो फाइनेंशियल प्रोजेक्ट था वो उन्होंने कैंसिल कर दिया काउंसिल ने। तो वो बात ख़त्म हो गई। तो अब मुझे वहाँ पर मैं रह नहीं सकती थी बिना भाषा के। उस ज़माने में कोई वहाँ अंग्रेज़ी नहीं बोलता था, सब कुछ डेनिश में होता था। तो और मैं बहुत जल्दी भाषा सीखने, कई लोग होते सीख लेते पर मैं, मेरा दिमाग वैसा नहीं बना है। तो वहाँ से फिर हम लोग लंदन आ गए और मेरे यहाँ पे बड़ी बहन और जीजा थे, तो मेरे जिया ने कहा वापस जाने से पहले लंदन भी घूम लो, अब आई हो तो फिर वापस तो जाना ही है। तो मैंने कहा ठीक है, मैं वापस तो कभी भी नहीं जाऊंगी। <laughs> मतलब मैं रास्ता ढूंढ रही थी कि आ, कैसे, क्योंकि वापस जाने का मतलब था और भी इंसल्ट, you know, जहाँ से तुम आए हो। तो फिर वहाँ पर गई, वहाँ पे हमने कोई आठ महीने लगे मुझे स्ट्रगल करते, और फिर मुझे हाई कमीशन में जॉब मिल गई भारतीय उच्चायोग में, दैनिक जो क्लार्क होते हैं, क्या कहते हैं उनको, डेली वेजेस क्लार्क पे। तो कुछ भी था टिकने के लिए। मैंने देखा वहाँ मेरे जैसे डॉक्टर, लॉयर्स, वो भी वहाँ पे क्लर्की कर रहे थे। तो
दिव्या जी, मेरा एक सवाल मैं इससे पहले कि हम लोग आपकी लंदन की यात्रा के बारे में सुने, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपके लेखन में ये बार बार जो स्त्रीवादी सोच है वह दिखती है, क्या इसके पीछे आपकी अपनी पृष्ठभूमि, जो कुछ आपने अपने निजी जीवन में भुगता, उसका योगदान है एक? और दूसरा, अगर आज आप 2024 में हम लोग बात कर रहे हैं, भारत में जो महिलाओं की स्थिति है उसको आप किस रूप में देखती हैं? आज भी स्त्रियां परिवार में, जब हम परिवार के दायरे की बात कर रहा हूँ, विवाह से पहले की बात नहीं कर रहा हूँ, विवाह के बाद की बात कर रहा हूँ, स्त्री को कहाँ पाती हैं, खासकर भारतीय स्त्री को कहाँ पाती हैं? और यूरोप की स्त्री, चूँकि आपका एक लंबा जीवन आपने यूरोप में बिताया, लंदन में बिताया, तो वहाँ की स्त्री और भारत की स्त्री की पारिवारिक स्थितियों में क्या अंतर हुआ है?
हाँ, मैं यहाँ देखती हूँ शहरों की जीवन में तो यहाँ पर बहुत महिलाओं ने तरक्की की है, क्योंकि अब पढ़ भी लिख गई है। और पर मैं देखती हूँ यहाँ से अगर आप पचास साल पचास मील बाहर चले जाए तो वहाँ पर आपको लगता है कि जैसे वही रह गई वो स्त्री, उसके साथ वही हो रहा है आजकल। आप किससे सुनते हैं उनके जल जाने के, उनको जला मारने के और ऐसे, और उनकी दीपक शर्मा की शायद आपने कहानियाँ पढ़ी हो, उसमें भी इसी तरह का आता है। और मेरी कहानियों में भी पहले बहुत डोमेस्टिक लाइफ काफ़ी होती थी जिसमें यही होता था, क्योंकि वही मैंने देखा था जो मैं बोल नहीं पाती थी, कहानियों में आ जाता था। सेवेंटी तब से मेरी कहानियाँ छपी थी नव भारत टाइम्स में, और दो, और एक आत्महत्या से पहले और एक दो कहानियाँ थी। उससे पूरे समझिए दिल्ली में हड़कंप मच गया था कि मैं अपनी ससुराल की पोल खोल रही हूँ। हालांकि उसमें मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था कि मेरी ससुराल में ऐसा हो रहा है, आ, लेकिन उससे उनको लगा कि मैं उनकी वो कर रही हूँ। पर मैं ये देखती हूँ कि आजकल, और मेरे साथ की लड़कियाँ थी उनके साथ भी ऐसा ही कुछ हो रहा था, पर कोई नहीं बोलती थी। पर आप देख सकते हैं उनके चेहरे पर लिखा होता था कि उनके साथ क्या बीत रही है, जो मेरे साथ बीत रही थी। तो अभी भी मैं वही देखती हूँ, बहुत सारे जो उनको सिखाया हमारे जीन्स में है मुझे लगता है। और जो मैं आजकल भी देखती हूँ, पढ़ी लिखी लड़कियाँ भी सहती है, बोलती नहीं है। उनको अपने घर में जाके बताने में शर्म आती कि मेरे ससुराल में ये हो रहा है। और पर जो शहर के बच्चे हैं जो बहुत पढ़ लिख के गए हैं, वो बिल्कुल एक दूसरी दिशा में भी जा रहे हैं। युवतियाँ आज की जो मैं देखती हूँ कि वो बिल्कुल एक इतने ज़्यादा क्या कहते हैं, स्वच्छंद होते चले जा रहे हैं कि उनकी भी कोई सीमा नहीं है। पर इधर की मैं बीच के आ, बात करूँ परिवारों की, तो उसमें आजकल एक या दो बच्चे हो रहे हैं जिनको बड़े प्यार से पाला जाता है, उनको लड़कों की तरह ही शिक्षा मिलती है और उनको कहा जाता है तुम्हारे साथ कुछ भी तकलीफ हो हम तुम्हारे पास हैं। उन्हें पता है हम वापस जा सकते हैं अपने परिवार में, तो इसलिए वो थोड़ी सी you know स्वच्छंद, वो स्वतंत्र है, सशक्त है।
सशक्त हुई जी।
और आ, सबसे बड़ी बात इकोनॉमिकली वो डिपेंडेंट नहीं है। उन्हें पता है मेरे मैं जाऊंगी तो मेरे माता पिता मुझे संभाल लेंगे या जो भी। हमारे ज़माने में ये नहीं था, हमें बताया गया था कि आप कुछ कह ही नहीं सकते, अपने ससुराल की बुराई करना हमने सब सोचा ही नहीं था, ये नहीं कि कह नहीं। क्योंकि जब मैं अंत में गई भी थी अपने परिवार में वापस, उन्होंने मुझे बहुत आ, मेरे पिता ने और माँ ने, भा भाई भाभी ने मुझे बहुत प्यार दिया। कुछ महीने मैं रही थी डेनमार्क जाने से पहले, तो तब मुझे लगा कि अरे मैं पहले बता देती, मैंने इतना दुख सहा पंद्रह साल तक, ये मैं बता देती तो अच्छा रहता, बजाय मैंने इतना कुछ सहा। तो एज पर क्योंकि हमें बताया जाता है कि हमें नहीं बोलना, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात है। और जहाँ तक आप वेस्टर्न सोसाइटी की बात करते हैं, वहाँ पे भी स्त्री आपको लगेगा पॉश है, देखने में आपको इंडिपेंडेंट लग रही है, स्कर्ट पहने और कुछ भी, पर पारिवारिक स्थिति में वहाँ पे भी ऐसा होता है, ऐसा नहीं कि नहीं होता, पर क्योंकि वो डिपेंडेंट नहीं है, सब मोस्टली लोग नौकरी करते हैं, पढ़े लिखे हैं, तो और छोटी छोटी जॉब करने में वहाँ पे किसी को शर्म नहीं आती कि हमने स्वीपर की जॉब कर ली या कूड़ा उठाने की, और वो शाम को बैठ के प्राइम मिनिस्टर के साथ चाय पी सकते हैं, वो उनके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाता। तो काम करने में वहाँ पे कोई वो नहीं है, तो उन लोग को पता है कि हम काम कर लेंगे। पर कुछ है जो बहुत ही दब्बू और जो दबी रहती है अभी भी, पर ये नहीं कि वेस्ट में ऐसा नहीं होता, वेस्ट में भी जो औरतें हैं वो अभी भी अपने को दोयम उसका ही समझती है। भारत में आपको एक सेम वेतन मिल रहा है यहाँ पर गवर्नमेंट में, आई प्राइवेट में मुझे नहीं मालूम, लेकिन वहाँ पर अभी भी बहुत फ़र्क है पुरुष और महिला के वेतन में। तो वहाँ पे भी ऐसा ही है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे हम बराबर का दर्जे में बैठे हैं या, पर यह है कि हाँ हम खुल के बोल सकते हैं किसी के भी खिलाफ, किसी के भी, कि आप ये नहीं कि आपको रोका जाएगा, या जैसे यहाँ पर होता है कि आपको वामपंथ का आप पर लग गया धप्पा तो आप बिल्कुल आपको अलग कर दिया जाता है। मैं यहाँ पर भी देखती हूँ कि आप किसी के साथ उठे बैठे लेखकों में ग्रुप में तो आपको हो जाता है कि अरे ये तो उसमें है, और जबकि मेरा अपना कोई ऐसा नहीं है, जो मेरे लिए ठीक है ठीक है, जो गलत है गलत है। तो इस तरह से मैं किसी भी उसमें नहीं हूँ।
हाँ, तो चलिए लंदन की जो आपने मतलब वहाँ पहुँचने के बाद डेनमार्क में जो स्थितियाँ हुई और फिर आप लंदन आए और काफ़ी संघर्ष के बाद आपने एक क्लर्क के स्तर से शुरुआत की। बात की जो आपकी जो अपनी जीवन यात्रा है, जो सफलता की और जो कहानी की और फिर बाद में वातायन और नेहरू सेंटर में आपने जिस तरह से काम किया कार्यक्रम अधिकारी के रूप में, आपकी जो अपनी भूमिका थी, मैं उसके बारे में जानना चाहूँगा क्योंकि वो अभी जब मैं जिस Divya Mathur से बात कर रहा हूँ, उनके जीवन के जो अलग-अलग पक्ष हैं, जितना मैं समझ पाया हूँ आपको, आ, हम जब उसको देखते हैं तो ये एक चमत्कार की तरह से दिखता है। आज जो आप हैं, इस बात की कल्पना नहीं की जा सकती कि ये वही Divya Mathur हैं जिन्होंने अपने जीवन के अलग-अलग समय में इतने सारे हर्डल्स, एक आपकी एक तरह से जैसे हार्ट की, दिल की जांच होती है और जो पंक्ति चलती है ऐसे ऐसे, तो आपकी ज़िंदगी भी ऐसे ऐसे है।
जी।
एक तरफ बहुत समृद्ध और खुशहाल बचपन, दूसरी तरफ एक अच्छी सी नौकरी, अच्छी पढ़ाई, फिर आपका विवाह होता है, फिर पंद्रह साल आप उस पीड़ा को झेलते हो जो किसी भी स्त्री को झेलना नहीं चाहिए, जो आपकी रचनाओं में भी दिखता है बार बार उस दर्द को, उस संघर्ष को, उस व्यथा को आपने उजागर किया है। केवल एक जगह नहीं, आपकी कहानियों में अलग-अलग जगहों पे वो बात सामने आती है। फिर आप का संघर्ष शुरू हो, फिर लंदन में आप एक काम शुरू करते हो और वहाँ से फिर आप ऐसे जाते हो। और उसके बाद मैं कहूँगा कि अब मैं हम ये मान के चल सकते हैं कि आपकी लाइन ऐसे चल रही है। तो <laughs> तो जी।
वहाँ पे भी आया था, उतार चढ़ाव आते रहे क्योंकि आप सरकारी नौकरी में सोच नहीं सकते हैं। बहुत लंबा मैंने सरकारी अनुभव है मेरे पास।
जी।
<laughs> लंदन में नेहरू केंद्र की के जीवन की भी एक बड़ी अच्छी कहानी है कि आप अच्छा कुछ करते हैं तो आपको अच्छा ज़रूर उसके बदले में मिलता है, मैं इस पे विश्वास रखती हूँ। तो मैंने हाई कमीशन में अपना बहुत अपना हंड्रेड परसेंट दे के काम किया और मैं वहाँ पर उसकी ऊँची सबसे ऊँची पोस्ट तक पहुँच गई, क्लार्क से शुरू करके, जो बहुत मुश्किल होता है। तो और उसके बाद मैं मुझे वहाँ पे हमें आपको सब जगह काम करना पड़ता है, सब काम करना पड़ता है जब आप हाई कमीशन में काम करते हैं। आज वीज़ा में है तो कल रिसेप्शन में, कल काउंसलर में, हर जगह आपको घुमाया जाता है। तो इस तरह मैं रिसेप्शन में मेरी ड्यूटी लगी हुई थी उन दिनों। हाई कमीशन बहुत बड़ी बिल्डिंग है, सेवन फ्लोर की है। तो उसका रिसेप्शन संभालना काफ़ी ज़िम्मेदारी का काम होता है। तो मुझे नहीं मालूम था कि गोपाल गांधी, गोपाल कृष्ण गांधी जो गांधी जी के पौत्र हैं, वो आए हुए थे उन दिनों वहाँ पर। वो थे मिनिस्टर कल्चर के रूप में और नेहरू केंद्र को स्थापनी स्थापित करने के लिए उन्हें भेजा गया था। ये सब मुझे नहीं मालूम था। तो वो देखते थे मुझे कि मैं किस तरह काम कर रही हूँ और एक दिन एक परिवार आया बर्मिंघम से, तो ये लोग बहुत बदतमीज़ी से पेश आते थे जो सरकारी वो है। तो उन्होंने कहा हमें एक फॉर्म ही तो चाहिए, आप दे दीजिए वीज़ा का, क्योंकि हम कल बर्मिंघम हमें जाना पड़ेगा और आएँगे। बड़े वृद्ध कपल था, तो वो उनसे लड़े जा रहे थे, नहीं समय हो गया अब आप बस जाइए। तो मैंने कहा कि भैया एक फॉर्म ही तो है, दे दो इनको, बेचारे बर्मिंघम से आए हैं, इतनी दूर वापस कैसे जाएँगे आएँगे, एक कम से कम एक फॉर्म दे दो, भर देंगे वो कल। तो मैं बराबर उनकी साइड लिए जा रही थी और फिर मैंने अंदर जाके स्पेशली अंदर से घूम घुमा के लाके उनको एक फॉर्म पकड़ा दिया। तो वो कहीं से खड़े देख रहे होंगे और उसके बाद भी नोटिस कर रहे होंगे क्योंकि उनको अपना नेहरू केंद्र के लिए स्टाफ चाहिए था। तो जब और ये सब मुझे नहीं मालूम है, ये मुझे बाद में पता लगा। तो जब उनको उन्होंने नेहरू सेंटर बना दिया, बिल्डिंग थी हमारे पास, एक महल था जिसमें बनाया गया था। तो उन्होंने कहा कि आपको मैं चाहता हूँ कि आप नेहरू केंद्र में काम करें आ, किसी भी रूप में, मतलब पोस्ट वही रहेगी। उस समय तो मैं सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर थी और फिर काम देखेंगे कि क्या। तो पहले के जो शुरू के तीन स्टाफ उन्होंने चुने थे, एक ड्राइवर, एक मैं और एक अकाउंट्स की लड़की थी। तीन लोग हम गए कि ये इससे नेहरू सेंटर खुलेगा। तो आप देखिए कि कहाँ मैं वहाँ पे बहुत खुश नहीं थी सरकारी जॉब में, क्योंकि जिस तरह का वहाँ काम था, माहौल था, सरकारी जैसे वो अधिकारी होते हैं आपको जिस तरह से बात करते हैं, और मैं उसकी बिल्कुल आदत नहीं थी मुझे। मैं कहा नेहरू केंद्र में कहा ये हाई हाई कमीशन, ये एम्स में काम कर रही थी, जहाँ पे इतने पढ़े लिखे एमडीज थे नेत्र विज्ञान केंद्र में, कोई भी सब लंदन के पढ़े हुए थे।
हाई कमीशन।
तो और कहा यहाँ पे कि उनको बात करने की तहजीब नहीं थी, you know इस तरह ट्रीट करते थे जैसे हम सर्वेंट्स हो ना। तो जब मैंने देखा कि आ, आ, इस तरह के माहौल से आप एकदम से कहीं इस तरह, पहले तो मुझे विश्वास नहीं हुआ कि क्या कह रही है, है कौन, मैं ये भी नहीं जानती थी। तो जब पहला दिन था मेरा कि उन्होंने कहा आज शाम को कार्यक्रम है, आप आ जाना, तो तो काम ही शाम को होता है प्रोग्राम का। तो उस दिन प्रोग्राम था और मैं जब नेहरू सेंटर पहुंची तो मैंने देखा कि रॉयल स्टेयर केस के नीचे ऊपर जा रहा है जैसे महाराजा महारानी बकिंघम पैलेस की तरह। और जब वो जो पहला कार्यक्रम था वो था रविशंकर का सितार वादन, और वो क्योंकि गांधी जी थे उनको पूरा लंदन दीवाना था उनका वैसे ही, क्योंकि लॉर्ड्स लेडीज़ बड़े बड़े जो वहाँ के लोग हैं वो उनको जानते थे। तो आप सोचिए हमारे पास उस समय कुर्सियाँ तक नहीं थी, सिर्फ खाली हॉल, कोई बैठने का नहीं, कुछ नहीं। और मैं वहाँ खड़े होकर सोच रही हूँ कि मैं यहाँ, ये कैसे हो सकता है, you know. और जब हम ऊपर गए तो सब लोग नीचे ऐसे बैठे हुए थे चौकड़ी लगा के ज़मीन पर, सिर्फ उनके लिए एक दरी घर से ला के गांधी जी ने बिछाई थी जिस पे वो थे और अल्लाह रखा साहब थे उनके साथ, और वो जो आ, आ, सारंगी वादक है राम नारायण जी, ये तीनों वहाँ पे बैठे हुए थे। तो आप सोचिए ये मेरा पहली शाम थी। तो वहाँ से जो जीवन शुरू हुआ वो वहीं पर रहा दो हज़ार पंद्रह तक, कि दुनिया की बड़ी से बड़े लेखक, बड़े से बड़े आर्टिस्ट, सबसे मुलाकात हुई। और पवन वर्मा, उसके बाद ये चौधरी साहब, इंद्रनाथ चौधरी, गिरीश कर्नाड का समय तो भूल नहीं सकते हैं। उन जैसा व्यक्ति मैंने गांधी जी और उन जैसे व्यक्ति के साथ मेरा बहुत बहुत सौभाग्य कोई होगा कि मुझे उनके साथ काम करने को मिला। लक्ष्मण सिंघवी जी हाई कमीशन में जब मैं थी, उनके, उनसे ही हमने सीखा कि हिंदी के लिए हमें, क्योंकि मेरा हिंदी की बैकग्राउंड नहीं रही कभी और हिंदी के मैंने बहुत कम पढ़े हैं, अंग्रेज़ी ही रहा। और जब आप एक बार अंग्रेज़ी पढ़ने लगे और आप में जो वो व्यंग की और वो जो पुट होता है, लाइट पुट होता है कि आप इतनी बड़ी बात व्यंग में कह दे, तो वो जो बात है वो मुझे हिंदी में नहीं मिलती थी, इसलिए मुझे कभी इंटरेस्ट नहीं आया या मैंने ठीक से, मुझे ठीक सिलेक्शन नहीं मिला, तो मैं पढ़ नहीं पाई थी। तो अब मैं इसलिए वातायन के कार्यक्रमों में मैं इतने इन सबको कवर करती हूँ, ये जो सारे महान हिंदी के लेखक हैं, कि मैं भी जानूँ, समझूँ। तो रेखा सेठी के साथ हमने वो जो सीरीज शुरू करी, तो ये सब इसीलिए किया कि मैं जानूँ और तो
आ, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने नेहरू सेंटर की जब स्थापना हुई, आपका कहना है कि आप गोपाल कृष्ण गांधी जी को उस समय तक जब तक उन्होंने आपको बुलाया आप नहीं जानते थे कि ये कौन है, और जब आपने देखा कि महात्मा गांधी जी की अपने सम्मान के चलते और उनके परिवार के होने के चलते गोपाल कृष्ण गांधी के निमंत्रण पर बड़े बड़े लॉर्ड और जो वहाँ के सांसद और जितने भी रईस लोग हैं वो एक तरह से लाइन लगा के खड़े थे और वो दरी पर वो बैठे।
हाँ, बिल्कुल।
उसके बाद का जो समय है और गिरीश कर्नाड जी की आपने बात की, ये जो नेहरू सेंटर की जो यात्रा थी और उसके बाद फिर वातायन की जो स्थापना थी और इन सब के बीच आपका अपना जो लेखन था और आपका अपना परिवार यानी दो बच्चे जिनकी हम लोगों ने शुरू में चर्चा की, इन सबको आप कैसे संयोजित कर रहे थे, कैसे इन सब के बीच संतुलन बना रहे थे? क्योंकि आपकी जो अपनी ज़िंदगी थी जो एम्स से शुरू हुई और उच्चायोग में पहुंची, और उच्चायोग का जो एक तरफ का बहुत शुष्क माहौल, सरकारी माहौल, जो भी जाएगा वहाँ पे एक ज़रूरतमंद जाएगा, दूसरी तरफ एकदम लाइवलीहुड एक ऐसा माहौल नेहरू सेंटर का जहां आप संगीतकारों को बुला रहे हो, कलाकारों को बुला रहे हो, और आप चूँकि कार्यक्रम अधिकारी, आप शुरुआती टीम का हिस्सा थे, आपने कहा कि तीन लोगों को रखा था जिसमें एक तरह से सभी आप आप ही प्रबंधक थे, आप ही सब कुछ थे, क्योंकि ड्राइवर महोदय का काम तो जाने आने का था और अकाउंटेंट का काम जो खर्च बर्च आना है, बजट है, खर्च करना है, उस पर रहा होगा।
हाँ। हाँ।
तो आपका काम, आप ही उसके बावर्ची भी थे, आपकी भिस्ती भी थे, आप ही सब कुछ थे।
बिल्कुल।
तो उसके ये शुरुआत से और आज हम जिस नेहरू सेंटर को जानते हैं वहाँ तक की जो यात्रा है, मैं पहले नेहरू सेंटर पर केंद्रित करूँगा और ये जानना चाहूँगा कि जब कोई बड़ा उद्देश्य हो और उसके पीछे कोई बड़ी शख्सियत हो, गोपाल कृष्ण गांधी जैसी शख्सियत, जैसे उनको कोई आवश्यकता नहीं थी, वो अगर आपको नहीं वाच करते तो सरकारी सेटअप से भी लोगों को ले जा सकते थे। मैं चूँकि निजी तौर पर भी गोपाल कृष्ण गांधी जी को जानता हूँ, गवर्नर राज्यपाल भी थे, मेरी बातचीत है, मैं एक विमान पत्तन पे मिल गए वो, और मेरे एक दोस्त उनके साथ काम किए थे, के आर नारायणन साहब के साथ जब वो राष्ट्रपति थे, ये उनके सचिव थे, और मैंने उनको मैं मिला तो जिस तरह से मैंने उस पर एक लेख भी लिखा था कि एक गांधी से मुलाकात, क्योंकि मेरे लिए एक आश्चर्यजनक बात थी कि एक आदमी जो लगातार बड़े राज्य, पश्चिम बंगाल जैसे राज्य का राज्यपाल रहा हो, मुख्य सचिव रहा हो, तमिलनाडु जैसे राज्य का सिविल सर्वेंट रहे हों, उच्चायोग में रहे हों, राष्ट्रपति के सचिव रहे हों, वो एकदम ऐसे साधारण ढंग से विमानतल पर बैठे हैं, आ, किसी को कोई मतलब नहीं है।
अरे वाह! अच्छा। जी। हाँ।
और वेलिंगटन से वो संभवतः आ रहे थे और मैं भी वहीं से आ रहा था। फिर हमारी उनकी बातचीत भी हुई और मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये जो दृष्टि है कला और संस्कृति के प्रति और नेहरू सेंटर की जो भूमिका है वह कितनी, आप उसे किस रूप में, आपका अनुभव जो था वह कैसा था?
आ, उसका जैसे मैंने आपको बताया कि नेहरू केंद्र को जिस उद्देश्य से लेकर, क्योंकि उसके पहले वहाँ भारतीय विद्या भवन जैसे बहुत ऐसी कम जगह थी जहाँ पर भारतीय संस्कृति को, भाषा नहीं संस्कृति या आदान प्रदान विचारों का इस स्तर पे कोई वो जगह, भारतीय विद्या भवन में म्यूज़िक और ये सब होता है, लेकिन विचार के स्तर पर ऐसा कोई जगह नहीं थी, इसीलिए नेहरू केंद्र की स्थापना हुई थी। और उसका एक उद्देश्य यही था कि टू के भारतीय और ब्रिटिश लोगों में विचारों का आदान प्रदान करना, और उसको लेके आप चाहे वो म्यूज़िक के थ्रू हो, आर्ट के थ्रू हो, तो एग्जीबिशन लगाते थे, हॉल्स थे वहाँ पर दो, और बहुत बड़ा एक थिएटर है, तो वहाँ पर म्यूज़िक का आदान प्रदान होता था और उसमें उनकी इक्वल भागीदारी वो रखना चाहते थे। तो कुछ हुआ जैसे गिरीश कर्नाड के बहुत वहाँ के विदेशी दोस्त थे और गांधी जी के बहुत थे, तो उस समय तक तो होता रहा। पर जो बाद के डायरेक्टर इन्होंने जब टेक ओवर कर लिया, आईएएस के लोग जाने लगे, ये लोग बाहर से आए थे, इनका गवर्नमेंट से कुछ नहीं था। तो जब तक ये लोग रहे तब तक तो रहा कि बहुत आदान प्रदान रहा संस्कृतियों का। लेकिन जब आप आईएएस ही आने लगे तो उनकी विदेशियों से इतनी कोई वो नहीं है, वो चाहते हैं कि विदेशी आए हमारे पास, पर आएंगे कैसे जब तक आप इंटर रिलेशन नहीं बढ़ेगा। तो आपने रख तो लिया कि to promote Indo British dialogue, but जब ब्रिटिश लोग आएंगे नहीं तो डायलॉग बढ़ेगा कैसे? और उसमें फिर ये हुआ कि भाषा का उसमें उन्होंने कहा नहीं है, क्योंकि मैं हिंदी को प्रमोट करना चाह रही थी, तो उन्होंने कहा ये हमारा उद्देश्य में नहीं आता है। बाद वाले एक दो डायरेक्टर है हमारे, जो उस खटपट हुई उस बात को। तो फिर मैंने वातायन की स्थापना की 2003 में, इसी को लेके कि लेखक लोग कहाँ मिले, जो हमारी भाषा के लोग हैं, हिंदी के या और भाषाओं के लोग हैं, उनको कोई मिलते ही नहीं थे। जब मैं वहाँ गई, मैंने मुझे कोई लेखक ही नहीं मिला और लिख रहे थे सब अपने अपने कोनों में। तो मैं मैंने कहा ये सबको मिलना चाहिए, आपको अपना अनुवाद करके सुनानी चाहिए। अगर पंजाबी, उर्दू, हिंदी तो सबको आती है और भी भाषाएं आप थोड़ी थोड़ी समझ लेते हैं, तो बाकी लोग भी साउथ इंडिया के जो है, ये जो है, ये लोग सारे अगर अपनी अनुवाद भी लाए तो हम आपस में मिले जुले तो अच्छा लगेगा। और उसके बाद नाइन्टी नाइन तक जब विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ है तब तक, तब पहली बार लेखक आपस में मिले जुड़े और भारत के बहुत सारे ये बड़े बड़े लेखक वहाँ पर आए। तो तब उसकी भी मैं सांस्कृतिक अध्यक्ष थी, तो इसलिए मैं इनके सबके यहाँ के लेखकों के, तब से मैं अब इन लोग को जानती हूँ, चित्रा मुदगल जी, नासिरा जी और जितनी भी प्रतिभा राय, बहुत बड़ी बड़ी लेखक उस समय आए थे उस समय। तो तब से मैं जानने लगी, नहीं तो और हम बैठने उठने लगे। साउथ यहाँ बैंक एक बड़ी अच्छी जगह है वहाँ पर, तो वहाँ पर हम लोग कहा कि हम एक महीने में एक बार मिलेंगे, एक कवि को अच्छे तरह से सुनेंगे और बाकी लोग अपनी एक एक रचना सुनाएंगे। तो यहाँ से शुरुआत हुई। फिर उसके बाद जब पवन वर्मा आए तो उन्होंने कहा तुम वहाँ क्यों जाती हो, हमारा भी समय व्यर्थ होता है, हाँ इस, इस समय में तुम अगर यहीं पे करो ये कार्यक्रम तो हमारा भी काम भी बचेगा और तुम्हारा समय भी बचेगा आने जाने का वहाँ पर। तो उनके कहने पे ही हमने वो वहाँ पर मीटिंग शुरू कर दी। इस बात पे बहुत लोगों को ऑब्जेक्ट हुआ कि मैं अपना एजेंडा वहाँ पर कर रही हूँ, तो उसको लेके थोड़ा डाउन पीरियड आया कि काफ़ी लोग उसका उन्होंने वो किया। हालांकि मैं यही कहती रही कि जब मुझे डायरेक्टर ने बोला है करो, तो मैं उसमें मुझे कोई आपत्तिजनक कुछ नहीं लग रहा था, और ये मेरे बैक पर हो रहा था तो मुझे पता नहीं लगा काफ़ी टाइम तक के लोग विरोध में है इसके कि मैं भाषा का और उसका वो कर रही हूँ। तो वो थोड़ा सा बीच में एक समय आया था कि जो मैं कह रही हूँ कि आपने कहा ऐसे ही रहा नहीं, और बच्चों को पालना भी वहाँ पे आ, आ, अच्छा एक तरह से अच्छा अनुभव था, क्योंकि यहाँ पर जैसे मैं रात को आके फिर बारह बारह बजे पढ़ाती थी उनको, सुबह फिर भेजती थी, मैं बहुत कम सो पाती थी जब यहाँ थी। तो वहाँ हुआ कि बच्चे को लेके स्कूल में गए, उन्होंने कहा हाँ बस छोड़ जाओ, आप नहीं सोच सकते। उन्होंने मेरा पासपोर्ट नहीं मांगा, कुछ नहीं, डेट ऑफ बर्थ और अपने घर का फ़ोन नंबर, और बच्चे को छोड़ जाओ, अब जाओ, कोई बस्ता नहीं, कोई ड्रेस नहीं, कुछ नहीं, जब छोटा था बेटा। तो मैंने कहा ये तो बड़ा अच्छा, मैं घर में मैं फिर भी उनको पढ़ाती थी हिंदी पहाड़े और ये सब। तो वहाँ से मुझे वो लेटर आता था कि आप बच्चे को कंफ्यूज कर रही है, हम पढ़ा रहे हैं ना, आप <laughs> पीछे रहिए। तो मैंने कहा कहाँ ये और कहाँ मैं यहाँ पर इतनी मतलब परेशान और हैरान थी।
अब मैं वातायन के कुछ काम के बारे में कोई ऐसी स्मृति हो जिसको आप याद रख रहे हो जी, क्योंकि आपके काम के दौरान आप लगातार अभी हमारे दर्शकों को शायद वातायन शुद्ध रूप से क्या काम कर रहा है ये नहीं पता होगा।
तो अच्छा।
आ, मैं ये बता दूं कि वातायन एक संस्था Divya Mathur जी ने अपने स्तर से शुरू की। जैसा कि आपने कहा कि भारतीय भाषाओं के बीच जो लेखकों से जो मुलाकात थी, जो लोग रचना जगत से जुड़े हुए थे, उनके बीच कोई मेल मुलाकात नहीं हो रही थी। नेहरू सेंटर का काम भारत और ब्रिटिश विचारकों में एक आदान प्रदान का था, चिंतन के स्तर पर था, विचार के स्तर पर था, चाहे वह संगीत से हो, चाहे वह कला से हो, चाहे वह चिंतन के स्तर पर हो। आपने अपने स्तर से इस बात की कोशिश की कि जो लोग लंदन में रह रहे हैं या जो लोग यूरोप में रह रहे हैं, वो अगर कभी लंदन आते हैं तो वो एक जगह पे जुटें। पहले उन्होंने स्थानीय स्तर पर शुरू किया कि हम लोग जो लोग रह रहे हैं वो महीने में एक बार मुलाकात करें और जो उसमें से कोई एक व्यक्ति अपनी रचनाओं को पूरी तरह से सुनाए और दूसरे लोग जो वहाँ उपस्थित हैं उन पे अपनी राय जाहिर करें, बातचीत करें। तो एक तरह से भारतीय भाषा के रचनाकारों के मुलाकात का एक मंच मुहैया कराने से वातायन की शुरुआत हुई। फिर उसमें धीरे धीरे कैसे आप बढ़ती गई, वातायन अब बड़ा पुरस्कार भी देता है, दुनिया भर में जाना माना नाम हो चुका है। कोई व्यक्ति अगर हिंदी जानता हो और लंदन जानता हो तो Divya Mathur और वातायन जरूर जानता है। मैं ये जानता हूँ कि ये बात सच है, ये कोई अतिशयोक्ति अलंकार नहीं प्रयोग कर रहा हूँ। तो यहाँ तक पहुँचना, मतलब एक विचार से इस स्तर पर दो दशकों में पहुँच जाना अपने आप में एक बड़ी बात है।
जी।
तो मैं चाहूँगा कि वातायन के दौरान की कुछ ऐसी स्मृतियाँ जो हमारे दर्शकों को आप बताना चाहें, क्योंकि जब आपने शुरू किया होगा हर्डल्स की तो चर्चा हम लोगों ने कर ली, लेकिन उसकी
हाँ हाँ हाँ। नहीं, हमारे मतलब हम लोग मिलने लगे और बहुत रेगुलर मिलते थे हम लोग और फिर हम पिकनिक्स करते थे, कविता पिकनिक्स, उसमें स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवन, कवियों के घर में जाकर वहाँ के उनके बाग में बैठ के और अपनी वाइन और कुछ कुछ ले जाते थे। पिकनिक्स होती थी और इस तरह के और साहित्यिक कार्यक्रम करने शुरू किए और दूसरे शहरों में जो यहाँ से कोई जाते थे लेखक तो हम उनको लेके अपनी अपनी कारों में पूरा मैनचेस्टर, बर्मिंघम सब जगह जाके गोष्ठियाँ होती थी, करते थे। फिर कवि सम्मेलन होने लगे हर साल। पद्मेश गुप्त जी उसमें बहुत हिंदी समिति का बहुत हाथ था, वो भी हमारे साथ रहे हमेशा। और अभी अभी हमने जो भारोपीय किया वो तो आप जानते ही हैं, उसमें संजीव जी भी आए थे और ये प्रभा खेतान वालों ने हमारी बहुत बहुत सारे लेखक वो लोग लेकर आए थे। तो इतना बड़ा इतना इस स्तर का कार्यक्रम मुझे नहीं लगता कहीं भी किसी भी विदेश में अभी तक, चाहे आप उसको विश्व हिंदी सम्मेलन से मिला लें, कि इतना बड़ा सम्मेलन कभी हुआ हो, जबकि वो सिर्फ यूरोप के ही लोगों का था, तो भारतीय यूरोपियन उसका था, पर भारत से भी बहुत लोग आए थे उसमें। पर उसका जो स्टैंडर्ड था जो वो बिल्कुल एक बहुत इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का था। ऐसे नहीं जो ये लोग होते हैं यहाँ पर कि ये प्रॉब्लम हो गई, जैसे हमारे विश्व हिंदी सम्मेलन में भी बहुत प्रॉब्लम्स आती है, लोग कहते हैं अभी फीजी में हुआ कि लोग लटक रहे हैं कहाँ, कुछ नहीं मालूम है। तो उस हिसाब से ये बहुत स्टैंडर्ड का था और लोगों को बहुत अच्छा लगा। और अवार्ड तो हम देते ही हर साल 2004 से, उसमें पहले आईसीसीआर हमारी मदद करते थे, हमें हर साल दो टिकट देते थे यहाँ से लेखक को वहाँ भेजने का। जो लेखक वहाँ आते थे, हम कोशिश करते थे उसका इंटरेक्शन हमारे लेखकों से हो, उनको वो जाने कि भारत में क्या हो रहा है और लेखन से वो कैसे सीख सकते हैं, अपना लेख को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, वर्कशॉप्स इस तरह के। तो वो लोग सब शहरों में जाते थे। आयरलैंड तक भी हम उनको एक एक बार में सात सात देशों सात सात शहरों में लेकर और फ्रांस तक ले गए उनको घुमाने के लिए और गोष्ठियाँ करने के लिए। तो इस तरह धीरे धीरे नाम बढ़ता गया और काम तो खैर उस पर काफ़ी मेहनत थी और हम सभी की थी, स्पेशली पद्मेश गुप्त जी और जो जो जिनके पास गाड़ियाँ थी कि वो अपना तीन तीन चार चार दिन एक जना उनको बर्मिंघम ले जा रहा है तो एक मैनचेस्टर, एडिनबरा। तो
दिव्या जी, एक सवाल मेरा है कि आज के समय में पूरे यूरोप में हिंदी की क्या स्थिति है और लंदन में खासकर आप लोग जब लगातार प्रयास कर रहे हो और लगातार लोगों को जोड़ रहे हो भारत के लेखकों से और वहाँ के जो लेखक वहाँ आप लोग हो, पद्मेश जी का आपने जिक्र किया और बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ जो लगातार आपसे जुड़े हैं, वातायन से जुड़े हैं, अलग-अलग संस्थाएं भी अगर हैं वहाँ जो रह रहे हैं वो लोग लगातार लिख भी रहे हैं। तो कितना अंतर आया है पिछले जब से आप काम करना शुरू किए तब से लेके आज तक दो दशकों में हिंदी की क्या स्थिति है पूरे यूरोप में और लंदन में जो साहित्यिक वातावरण है उसमें किस तरह का बदलाव पाते हुआ?
तो जहाँ तक हिंदी का सवाल है, विदेशों में, यूरोप में तो खैर अब अब शुरुआत हुई है। आपने देखे कि नीदरलैंड में पुष्पिता है और अब नीदरलैंड में एक दो लेखक और सामने आए हैं, पर ज़्यादातर वहाँ पर कविता हो रही है कि कवि सम्मेलन हो रहे हैं इस देश से उस देश से, बहुत ज़्यादा उसका ही प्रचार हो रहा है और उस पर जो स्तर है उनका वो भी बहुत अच्छा नहीं है। और इसलिए उस पर क्या होता है कि यहाँ वाले लोग सोचते हैं कि इनकी जो प्रवासियों का लेखन है वो बहुत अच्छा स्टैंडर्ड का नहीं है, या आलोचकों को तो लगता है कि इसको देखने पढ़ने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। शुरू से उसको इग्नोर किया गया है हमारे साहित्य को। तो हालांकि उसमें हमारे यहाँ गद्य बहुत अच्छा लिखा जा रहा है, पद्य की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है वो मैं मानती हूँ। और जो यंग लोग हैं जो उनको काम ज़्यादातर IT के इंजीनियर्स हैं या बड़े बड़े पोस्ट पर लोग हैं, तो उन्हें समय नहीं है और कुछ लिखने का, तो अधिकतर लोग कविता लिखते हैं और उसको सुधारने का समय नहीं है और उनको बड़ी जल्दी तारीफ़ मिल जाती है, क्योंकि इसलिए कि प्रवास में है, यहाँ आके भी उनकी हो जाती वाह वाही। कोई उनको सही दिशा नहीं दिखा रहा है, वो देखना भी नहीं चाहते कि हमें तो वाह वाह मिल गई, अब हमें आप क्या बताएगी। हालांकि उन्हें हमारे यहाँ पता है वातायन में जो हमारे बच्चे हैं, यंग लोग हैं जो अभी भारोपीय में उन्होंने बढ़ चढ़ कर भाग लिया, वो उसका हमारी सफलता का राज ही राज ही ये था कि ये सारे यंगस्टर हमारे साथ मिले हुए थे या IT के। तो वो लोग जानते हैं कि हम लोग उनको सही बताएंगे कि आपने अच्छा नहीं लिखा तो नहीं लिखा, आपने कहाँ कमी है, क्या खामी है, तो वो अपने को सुधारते हैं। पर बाकियों को मैंने देखा वो कहते क्या हमने तो हमारी बात छप गई, आप क्या बात करती है। और ऐसे भी आप पत्रिका है जहाँ वो छप रहे हैं कि वो ये पढ़ते नहीं है कि स्पेलिंग तक ठीक नहीं है, और मतलब बाकी विचार को तो क्या कहें, उसमें कोई वैचारिक डेप्थ नहीं है। तो इस तरह से मैं नहीं कहूँगी कि यूरोप में बहुत अच्छी स्थिति है अच्छे लेखन की, और पर कहानी बहुत अच्छे लोग लिख रहे हैं, जो भी लिख रहे हैं, पर वो मेरी उम्र के लोग हैं। और यंगस्टर्स में मैंने अभी बहुत कम देखा है कि इसको हम आगे कैसे बढ़ाएंगे। तो अभी सिंगापुर का जो सम्मेलन हुआ उसमें मैंने यही कहा कि बड़ा निराशा होती है देख के कि हमारी अगली पीढ़ी के लोग हिंदी बोलते हैं, पढ़ते हैं, अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बट इसलिए कि वो नाना नानी दादा दादी से बोले, उसके आगे नहीं। You know लिखना पढ़ना तो दूर है, बहुत कम मैंने देखा है कि कोई बच्चा उसमें से कर रहा है, दिखा रहा है कि इंटरेस्ट है उसको लिखने में, वो भी अंग्रेज़ी में। तो हिंदी में जो लेखन की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। और पर हैविंग सेड that, sorry मैं अंग्रेज़ी में आ जाती हूँ, कि जब मैं गई थी वहाँ पर उन्नीस सौ पिचासी, जब मैं कह रही हूँ कि मुझे कोई दिखता नहीं था आ, हिंदी वाला लेखक या कुछ, और जब प्रोग्राम भी करो तो पंद्रह सोलह लोग आए तो आप सोचे कि बड़ा हो गया you know. उसके बाद हमने अभी बहुत सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ लोगों के कार्यक्रम किए, पर हिंदी के बच्चे हज़ार हज़ार लोग पढ़ रहे हैं। हिंदी समिति वाले आप देखते होंगे हर साल भारत भेजा जाता है उनको, दस बच्चों को छांट कर अभी आए हुए थे आई सी सी आर में। तो ये सब कहने के बावजूद मैं ये सोचती हूँ कि वो लोग बच्चे जो लोग हैं उनको आ, आ, हिंदी वार्तालाप जिसे आप कह लें कि वो बातचीत कर सकते हैं यहाँ आकर, उसके आगे आ, कोई बढ़ नहीं रहा है। और युवाओं में मैं बहुत प्रतिभा नहीं देख पा रही हूँ जहाँ तक मैं समझती हूँ। तो मुझे हाँ ये तो है कि क्या होने वाला है यूरोप में। आ, हमारी अभी वाणी ने हमको एक प्रोजेक्ट दिया था, दिया अभी हम कर रहे हैं कि पचास साल से कम उम्र के प्रवासी लेखक, उनकी हमें एक संग्रह बनाना था। तो आप सोच नहीं सकते उसमें मैं हूँ, हाइल्स वेसलर है स्वीडन के, और संध्या सिंह है सिंगापुर की। हम तीनों ने ज़मीन आसमान कर दिया पचास साल से कम के लेखक ढूंढने में।
नहीं मिले।
बहुत कम, और जो मिले उनका जो आप
स्तर नहीं है कि आप लोग उसका उल्लेख कर सकें।
बहुत नहीं है, तो अच्छी नहीं है स्थिति।
मैं बा जी, अब मैं आपके लेखन पर आता हूँ। आपके लेखन में इतना सब काम करते हुए इतनी सारी पुस्तकें आपकी, कहानी संग्रह, कविता संग्रह कैसे आए? एक। और दूसरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ है कि आपके लेखन का जो मूल स्वर था वह स्त्रीवादी स्वर से शुरू होता है और फिर धीरे-धीरे अब नई किताब जो Tilism है इसकी बात, इसमें थोड़ा बहुत पुरुष का भी पक्ष है या उसका भी दृष्टिकोण दिखता है। यह बदलाव क्या उम्र के साथ आया है या अनुभव के साथ आया है या ये वाकई सामाजिक स्तर पर ये बदलाव समाज में हुए हैं जिनको आपने नोटिस किया है?
हाँ, अनुभव की भी बात है, बहुत लंबा अनुभव के उसमें आप हमेशा कभी हमेशा दूसरों को ही दोष नहीं दे सकते हैं, उसमें आप कहीं ना कहीं आपका भी उतना ही दोष होता है। जब आप ये मान लें कि, और तो वो अलग बात है कि दोष मान लेना और उस पर कुछ कर पाना आप आपके बस में नहीं होता है और आपके कर नहीं पाते हैं, सर्कमस्टांसेस ऐसे हो जाते हैं। लेकिन यहाँ तक आते आते आप दोनों पक्षों को देखने लगते हैं अच्छी तरह से, साफ तौर पर। और ऐसा नहीं कि मैं बहुत पुरुष विरोधी रही हूँ, ऐसा नहीं था, पर हाँ, हाँ उसकी बात भी मैं कहना चाहती थी जब आप यूरोप की बात कर रहे थे कि पुरुष विमर्श गायब है, एक सिरे से गायब है। तो ऐसा नहीं कि मैंने ये सोच के लिखना शुरू किया था कि पुरुष को आवाज़ कहीं से, इतनी खामोशी है उस पर, एक आध को नाम छोड़ दे, आप जानते हैं, बहुत लेखक है ही नहीं, किसी भी आप देश में देख लीजिए, विदेशों में पुरुष लेखक है ही नहीं, और जो है वो मतलब उनको आप सब जानते हैं। तो और तो इसलिए भी एक एक रीज़न ये भी था, इस लिखने के बाद मुझे अच्छा लगता है कि मैंने पुरुष विमर्श को भी वहाँ पर जगाया है एक तरह से, क्योंकि ये नावल पूरा पुरुष प्रधान नॉवल है। और पर इस जो जैसे कहते हैं ना कि कोई आपसे लिखवाता है, आप नहीं लिखते कोई भी रचना को, तो ऐसे ही इसका जो नायक है उपेंद्र, जैसे वो मेरे सालों से पीछे था, जब से मुझे कैंसर हुआ था तब से वो मेरे पीछे था कि लिखो लिखो लिखो, और जब मैंने शुरू किया तो उस वो बढ़ता गया और कैरेक्टर्स बढ़, बहुत कैरेक्टर्स है इसमें। लेकिन वो जो वो बच्चा इतना अच्छा है, इतना खूबसूरत दिल का है, उसका दिल है कि वो प्यार बांटना चाहता है पर कोई है नहीं उसको लेने वाला, you know, जो बहुत ही उसको प्यार में हमेशा उसको वो मिलता है। धोखा तो नहीं कहूँगी कि हाँ वो वापस नहीं मिलता है उसको। तो एक तरह से और उसकी जर्नी है प्यार को ढूंढते हुए, और ऊपर से उसमें वो है कि थर्ड सेक्स को या उस उस पे कभी बोला नहीं जाता, भारत में क्या विदेशों में भी नहीं बोला। बड़े बड़े फेस्टिवल्स होते हैं, आपने देखा होगा सेक्सुअल उसको लेके, लेकिन भारत में और वहाँ पे भी कोई बात नहीं करता है। तो अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है बच्चे की या कुछ भी, तो उसको छुपाया जाता है कि उस बारे में विषय में, सेक्स के विषय में बात नहीं करनी। और शादी के बाद भी शादी हो जाती है, फेल हो जाती है, पर कोई बात नहीं करता क्यों फेल, अगर उसकी कारण से फेल हुई तो। तो इस इन सारे मुद्दों को मैंने इसमें उठाया है कि आ, उसके ऊपर बात, बहुत सारी चीज़ों पर बात की जानी चाहिए जो और भारत के परिप्रेक्ष्य में तो ज़्यादा, क्योंकि बाहर तो फिर भी आप एजुकेशन है, सेक्स एजुकेशन भी है, ये भी। यहाँ पर सेक्स एजुकेशन होने के बावजूद एक चैप्टर होता है, उसमें भी वो टीचर जो है आपको कि हाँ पढ़ लिया हो गया। तो वो सब बातें हमें अब लानी चाहिए। तो इसमें वो मैंने वो सबको मैंने बहुत रिसर्च की, क्योंकि मैं खुद नहीं जानती हूँ कि कैसे बच लड़का बड़ा होता है, उसमें क्या चेंजेस आते हैं, क्या होता है, वो सब मुझे देखना पड़ा। मतलब उसने मुझसे करवा लिया ये सब, भयंकर रिसर्च करवा ली तो लिख दिया। तो इसमें कोई पुरुष विमर्श की बात एक तरह से जैसे मुझे लगता है मैंने शुरू की है विदेश के मंच पर ही नहीं, पूरे एक तरह विश्व वैश्विक मंच आप कह सकते हैं। और ये सब बातें ऐसी बातें जो कभी भी खुले तौर तौर पे नहीं की जाती, और उसके बारे में काफ़ी लिखा है कि होना चाहिए ये।
अब आपकी अभी एक कहानी में मैं पढ़ रहा था, उसमें एक पंक्ति आपने लिखी है, कहानी के एक पात्र से कहलवाया है कि कामसूत्र के देश में सेक्स पर बात करने से इतनी दिक्कत क्यों है?
हाँ।
ये जो एक तरफ यूरोपीय समाज है जहाँ एकदम खुलापन है सेक्स का, और पश्चिम में खासकर अमेरिका वगैरह में एक बड़ी समस्या बच्चों के साथ है, कम उम्र में उनका एक तरह से गर्भपात की और गर्भधारण की। किशोर वय में अमेरिका में एक रिसर्च हुआ है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। तो एक तरफ पश्चिम का समाज है जो इतना खुला हुआ है और जहाँ जो इस तरह की समस्याओं से दो चार हो रहा है, जो ओबेसिटी भी एक उसकी एक प्रॉब्लम है, यानी मोटापा और खुला सेक्स। दूसरी तरफ भारत का समाज है जो अभी भी बहुत बधा हुआ है, और आपने अपनी किताब के माध्यम से इस बात को कहने की कोशिश की है कि स्त्री तो दूर की बात है, पुरुष भी अपनी इच्छाओं को व्यक्त नहीं कर पाता है। तीसरी तरफ एक दिक्कत है कि लगातार इंटरनेट और सोशल मीडिया के प्रभाव के चलते बहुत सारी दिक्कतें हो रही हैं और स्त्रियों के प्रति ज़्यादती हो रही है और बलात्कार तक की घटनाएं लगातार ऐसी चीज़ों के प्रभाव में बढ़ रही हैं कच्चे मन से। इन सब के बीच सामंजस्य के क्या बिंदु हो सकते हैं? आप बतौर लेखक और बतौर अध्येता क्या पाती हैं?
तो वही सेक्स एजुकेशन तो पहली पहली बात है कि सेक्स एजुकेशन होनी चाहिए, एजुकेशन होनी चाहिए। सेक्स तो बाद में आता है कि अगर आप बिल्कुल ही पढ़े लिखे नहीं हैं और आपको वो सब नहीं मिल रहा है जो आपकी बॉडी चाह रही है बच्चे की, और उसको बताया भी नहीं जा रहा कि क्या है, आपको क्या चाहिए, क्यों ये चेंजेस हो रहे हैं बॉडी में, इसी के विषय में है ये कि उसके बॉडी में बदलाव हो रहे हैं पर उसके माँ बाप कोई भी बताने वाला नहीं है क्या हो रहा है, भाई बहन में वो आप डिस्कस नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे ही जो यहाँ पे जो बच्चे हैं अनपढ़ और जो सिर्फ इधर से उधर से सुनते हैं या अपने माँ बाप को देखते हैं या किसी और को देख लेते हैं खेत में या कहीं पर, और वो उनको लगता है कि ये उनको चाहिए हर हर उसमें, और वो उसको काबू नहीं कर पाते क्योंकि उनके वो परिष्कृत नहीं है। तो उससे क्या होता है कि वो जहाँ उनको मौका मिलता है ओवर पावर करने का, क्योंकि वो पुरुष है और उसके पास ताकत है, तो वो दबा सकता है किसी को। और औरतें मोस्टली जो लड़कियां हैं वो बेचारी चुप हो जाती क्योंकि उनको कहना अलाउड नहीं है, वो बोल नहीं सकती है। तो इसलिए दोनों तरफ का एक अतिरेक है एक एक तरह से कि वो बोल नहीं रही और वो उसको करे चले जा रहा है जो भी, और वो जब कर रहा है उसे पता है कि मुझे ये सब मिल मिल रहा है, मिल सकता है, तो और आक्रामक होता जाता है। तो उसको रोकने का या उसको आ, उसको सज़ा से काम नहीं चलेगा, वो सिर्फ शिक्षा से ही हो सकता है कि लड़की को भी उसको भी दोनों को शिक्षा देना, और उसको ये सारी जो अब ये आपने देखा होगा जो आपका एक हीरो है फिल्म में, वो ये सब कंडोम वगैरह बेचने की बात कर रहा है, उसकी उसके माध्यम से कैंसर के लिए जो ड्रग के लिए कर रहा है अक्षय कुमार, वो इस तरह की कुछ ऐसी तरह की एजुकेशन वाली ऐसी फिल्में बननी चाहिए।
अक्षय कुमार।
या गांव के स्तर पर जो आपके कृषि पहले एक दूरदर्शन में कार्यक्रम आता था, तो उसमें भी ऐसे कार्यक्रम होने चाहिए गांव वाले लोगों के लिए जो बहुत पढ़े लिखे नहीं है, उस तरह की कुछ एजुकेशन। या जैसे हम लोग एक सीरियल आता था उसमें कितनी बातें ऐसी कह दी जाती थी जिससे अब तब लगता था कि अरे ये क्या कह दिया, तो इस तरह की बातें नहीं होती थी परिवार में। लेकिन अब मैं सोचती हूँ कि इस तरह के सीरियल्स लिखे जाने चाहिए कि जैसे हमारे एक स्टैंडर्ड सीरियल आता है वहाँ पे लंदन में, उसमें हर बार एक कहानी में एक नया कहानी जुड़ती है कि उसको माउथ कैंसर हो गया या किसी को और कुछ ऐसे मुद्दे पर जो आजकल हो रहा है, ओबेसिटी है या ये सेक्सुअल टेंशन की प्रॉब्लम है, वाइफ हस्बैंड के रिलेशन की है, तो वो एक ना एक मुद्दे को उठा रहे हैं और उसको और वो सारी दुनिया में सब लोग देखते हैं ईस्टएंडर्स। तो वो जहाँ जहाँ वो जा रहा है उनको मैसेज मिल रहा है कि अगर ये प्रॉब्लम है तो आपको ध्यान रखना चाहिए, मतलब ज्ञानवर्धक उसमें सामग्री डाल रहे हैं धीरे धीरे ऐसी चीज़ों में। तो मैं सोचती हूँ यहाँ के भी जो सीरियल्स बन रहे हैं उनमें अगर इस तरह की एक एक चीज़ इंट्रोड्यूस कर दी जाए, क्योंकि वो सब देखते हैं, चाहे कितने भी अनपढ़ हो पढ़े लिखे हो, सब देखते हैं। तो उस तरह से उनका कुछ खुलेगा, you know विचार खुलेंगे कि ये गलत है, या उसको आ, हमारे यहाँ एक ये भी होता है कि उसको मिलाते हैं कि जिसने आक्रामक को और जिसका रेप हुआ है उन दोनों को आपस में मिलाते हैं प्रिजन में, कि आप समझे कि उसके ऊपर क्या गुजरी, कि आप, आप आपको लगता है कि आपने ठीक किया। तो इस तरह के कुछ कार्यक्रम वहाँ पर हुए हैं, तो उसमें भी दिखा सकते हैं, तो उनको पता तो लगे कि हमने गलत किया है, और या उन्हें मालूम है गलत किया है लेकिन अपने ऊपर उन पर बस नहीं है इसलिए कर रहे हैं। तो उसको ये बताएं कि कैसे उसका, कैसे आप कर सकते हैं निदान, या उसका क्या सही तरीका है। ये नहीं कि आपने कहीं पे जाके जहाँ मौका मिला उसको कर दिया। और फिर जो ये बड़े बड़े रेप आ रहे हैं, ये तो बहुत ही शर्मनाक है पूरे उसमें कि कि कब, कभी ये आपको समझ नहीं आता कि जिसने किया उसने किया भी या नहीं किया, या वो बातें जो है इस तरह की बातों में खो जाती है। क्योंकि अगर जब तक आप ठीक अपराधी को नहीं पकड़ेंगे और पता नहीं लगाएंगे क्यों हुआ, जब आपको यही नहीं पता किसने किया तो उसने क्यों किया, और वो और एक अस्पताल में काम करने वाला ऐसा तो नहीं है कि वो अनपढ़ होगा, पढ़ा लिखा तो होगा वो भी, उसने भी ऐसा किया। तो ये जो सारे मनोवैज्ञानिक कारण है उनको हमें उसमें उसकी तह में जाना पड़ेगा कि क्या कारण है।
ये तो भारतीय समाज की बात हुई, यूरोपीय समाज का खुलापन व
हाँ, खुलापन उसमें आपको लगता है जैसे खुलापन, वहाँ पे भी लोग बहुत, आपने सुना होगा एक मुहावरा है stiff lip upper lip, stiff upper lip. उसका मतलब है कि वो लोग बहुत अ, अ, खुले नहीं है, आ, मतलब खुलते नहीं है लोगों के। कभी आपने देखा हो अपने घर की बात कभी नहीं बताएंगे, और आपस में उनकी बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग इसलिए हो जाती है कि बोलते नहीं है बिल्कुल, और आपको पास नहीं आने देते। तो बहुत लोग कहते हैं कि आपने अब तक साहित्य में अपने साहित्य में बाहर के विदेशियों के बारे में क्यों नहीं लिखते आप हमेशा, या तो आप वो करते रहते हैं कि प्रवासी पे और भारत की तुलना कि भारत में ऐसा होता था और वहाँ ऐसा होता है, या भारत में आपस में जो मिल रहे हैं क्या है, या किसी गोरे को चाय पे बुलाया तो, पर उसकी आप तह में नहीं जा रहे हैं क्योंकि आपको आप जानते ही नहीं है, वो आपको यहाँ तक भी नहीं आने देते हैं। आपको चाय पे बुला ले बहुत है, बहुत कम ऐसे हैं लोग जो आपको इतने क्लोज आने देते हैं, जैसे गोपाल गांधी के दोस्त थे कि मतलब उस स्तर पर। बाकी जो जनरल पब्लिक है वो लोग नहीं। अब मैंने, अब मेरे, क्योंकि मेरा दामाद भी गोरा है, मेरे उसके फ्रे उसके घर वाले हैं और बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं अब जानती हूँ क्लोज से, तो अब मैं लिख रही हूँ उनके बारे में। लेकिन अदरवाइज़ जो जनरल पब्लिक है, आपने देखा होगा कोई भी लेखक विदेश के, विदेशियों के बारे में, विदेश के बारे में लिख रहे हैं, पर विदेशियों के बारे में नहीं लिख रहे हैं ज़्यादा। अब एक आए हैं यूक्रेन के, आ, मुझे अच्छा लगा, आ, क्या नाम है, वह हिंदी पढ़ाते हैं, प्रोफेसर है, आ, वो लिख रहे हैं, क्योंकि विदेशी भी, लोग भी हिंदी में साहित्य नहीं कर रहे हैं, वो शिक्षा कर रहे हैं ज़्यादातर। तो ऐसे लोग कम हैं, जैसे तोमियो मिज़ोकामी है, लुडमिला है, बहुत सारे लेखक हैं विदेशों में जो भाषाविद है, भाषा पे लिखते हैं या और विषयों पे लिखते हैं, साहित्यिक कोई नहीं लिख रहा है। तो उसमें ये यूक्रेन वाले, अब हमें पहली बार पता लगा कि, पर यूक्रेन में भी इसलिए तो वहाँ की जो स्थिति है आप जानते हैं, तो उस उस तरह से देखें तो उसमें उनके वो साहित्य में वो नहीं आ रहा है, वो अपना लिख रहे हैं कि वो भारत आए तो उनको, पर एटलीस्ट कुछ शुरुआत है। पर मैं चाहूँगी कि हम लोग उनके बारे में भी पढ़ें कि, और जो आप साहित्य पढ़ते हैं उनसे, जैसे टॉलस्टॉय है या जो अंग्रेज़ी लेखक है उनके, उनसे आप जानते हैं कि उनके आ, समाज में क्या कुछ हो रहा है, पर आप अपने आप से नहीं जान पाते हैं, उनके मुख से आप उनकी बात सुन रहे हैं, आप क्या सोच रहे हैं या आप क्या देख रहे हैं वो कम है, इसीलिए क्योंकि हम उनके करीब आ नहीं पाते हैं।
समाज में क्या कुछ हो रहा। चलिए दिव्या जी, हमारी आपकी बातचीत बहुत अच्छी रही। मैं बस आखिरी सवाल मेरा है कि इन दिनों क्या कुछ लिख रही हैं और वर्तमान में आपकी जो जीवनचर्या है वो क्या है?
मेरी दिनचर्या तो मुझे ट्रैवल करना बहुत अच्छा लगता है, पढ़ना बहुत अच्छा लगता है और नई नई प्रतिभाओं को मंच देना, वो मेरा प्रोफेशनल जॉब है। मैं प्रसारी हूँ मेनली, तो लेखन मेरा दूसरा कर्म है। तो मैं आजकल दो नॉवेल्स पूरे अस्सी अस्सी पेज लिख लिए वो कर रही हूँ। एक मैंने डेनमार्क में शुरू किया था जो आज तक पूरा नहीं हुआ, क्योंकि नेहरू केंद्र में मैं बहुत नहीं लिख पाती थी। शाम बातें शायद मेरा पहला उपन्यास था, तो वो भी जब नेहरू सेंटर में छोड़ के मैं हाई कमीशन में वापस आ गई तब। और इसका तीसरा पार्ट जैसा मैंने आपको बताया कि जब मैंने इसको ख़त्म किया तो आखिरी लाइन जब मैंने लिखी तो मुझे लगा कि अरे अब तो ये कहानी शुरू हुई है, अब इसे लिखा जाना चाहिए। तो इसका दूसरा पार्ट लिखना है और बहुत सारी कहानियाँ हैं, बहुत सारे संपादन मैं आजकल कर रही हूँ, तो काम तो बहुत है। और उसके अलावा बस कार्यक्रम और यही। पर मुझे ट्रैवल करना बहुत पसंद है, तो अभी मैं मॉरिशस में थी, फिर सिंगापुर में थी, अभी यहाँ से जाने के बाद मुझे जाना पड़ रहा है वापस तेईस को। मेरी दो हॉस्पिटल अपॉइंटमेंट है क्योंकि उसका रेगुलर इलाज चलता रहता है। तो पर मैं खुश हूँ और अपने जीवन से और जो कुछ मैंने किया तो
आ, मेरी आपके दिमाग में जिन लोगों से आपकी मुलाकात हुई और जो यात्राएं आपने की है, आपके दिमाग में इनको संजोने का भाव नहीं आया कि मैं संस्मरण, यात्रा संस्मरण लिखूं और कुछ लोगों के
आ, मैंने लिखे हैं, यात्रा संस्मरण लिखे हैं कुछ, पर बहुत अधिक नहीं, क्योंकि जब मैं घूमती हूँ तो पहले मैं अपना बहुत फ़ोटो लेती थी, मेरे पास एक टैब था उससे। अब मैं क्या करती हूँ कि मैं सोचती हूँ जब हम फ़ोटो लेते हैं तो हम रियल लाइफ नहीं देख रहे होते हैं, हम उसको सिर्फ सीन को कैच कर रहे होते हैं, आपको आपको उसमें रमना होता है। और जब आप उसमें रमते हैं या उससे देखते हैं या बात करते हैं तो आप फ़ोटो नहीं ले सकते हैं।
फोटो नहीं ले पाते। <laughs>
तो अब मैंने देखा मैं बहुत कम फ़ोटो लेती हूँ अब, बहुत कम, और ऐसी लेती हूँ जब मुझे कुछ लिखना होता है। जैसे अभी मैंने लिखा कि मैंने इस बार आई तो मुझे गोलगप्पे खाने को नहीं मिले कहीं अच्छे, तो मुझे लखनऊ जाना पड़ेगा शायद, वो जहाँ पे पच्चीस तरह के गोलगप्पे एक बार में देते हैं। तो इस बार सारा बहुत बुरा एक्सपीरियंस रहा। खाना पीना मेरा दूसरा शौक़ है, ट्रैवल, खाना पीना और फिर ये सब। तो और उसके बाद अभी मैं ट्रैवल वापस में ट्रेन में सफ़र करना मुझे बहुत अच्छा लगता है, जो कम हो पाता है, इसलिए मैं जयपुर से ट्रेन में आई अभी, और सबके मना करने के बावजूद। तो पर ऐसा कुछ ख़ास नहीं, पर हाँ उनका खाना पीना जैसा था और बहुत ही बेहुदा और ख़राब। तो मैं सोचती हूँ इन सब बातों में जो मैं आजकल लिख रही हूँ, अच्छा बुरा यहाँ पे आके वो सब मैं लिखूँ, तो वो भी एक तरह से संस्मरण ही है। पर मैंने अपना एक संस्मरण अभी आपको मैं भेजूँगी, जो मेरे इसके बारे में भी आप कह सकते हैं रिलेटेड है, और मेरे बचपन के बारे में है, रिलेटेड है उससे। बहुत बड़े बड़े उसमें कवि लेखक जो मेरे दादा के दोस्त थे उनके विषय में है। और अभी एक बायोग्राफी लिख रही है अरुणा अजीत सरिया मेरे मुझ पर, तो वो आ रही है भोपाल में, आईसेक्ट वाले पब्लिश कर रहे हैं। तो पहली बार उसमें आप लोग जानेंगे कि मेरी क्या तकलीफ़ें रही, जो आज मैंने थोड़ी सी आपसे बात की, अभी तक मैं कभी उस विषय में बोली नहीं हूँ। तो
हाँ, मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं, आप ऐसे ही भारतीय भाषाओं, संस्कृति और साहित्य के लिए जो आपने योगदान किया है वो निश्चित रूप से महनीय रहा है। आप ऐसे ही आगे भी सेवाएं करती रहें, स्वस्थ रहें और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को हमारा यह कार्यक्रम पसंद आया होगा। Divya Mathur जी को जीवन से निश्चित रूप से आप में से कुछ न कुछ आप लोग सीख पाएंगे। पुस्तकें पढ़ते रहें, अपने समय के रचनाकारों को, आ, उन शख्सियतों को सुनते रहें जिनसे आपके जीवन को भी एक दिशा मिल सके। और हमारे कार्यक्रम के बारे में अपनी राय से अवगत कराना ना भूलें। अगले सप्ताह मैं फिर किसी शख्सियत के साथ ऐसे ही मिलूंगा। देखते रहें sahitya Tak. धन्यवाद।